हाँ जी दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपी Polytechnic Entrance Exam के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के नेक्स्ट पार्ट के बारे में। एंड इस पार्ट में जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि मैं आपके लिए अयस्कों के जो इम्पोर्टेंट अयस्क हैं उनके जो है वो नाम और सूत्र जो है वो आपको आपके लिए लेके आऊँगा, इसलिए इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आ चुके हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट जो अयस्क हैं जो आपके प्रीवियस ईयर के जो एग्जामिनेशन है उसमें पूछे जा चुके हैं, उन सब का जो है वो सूत्र और फॉर्मूला जो है वो लेके आ चुके हैं हम। सो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। एंड इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि मेरी जो तबीयत है जो है वो थोड़ी सही नहीं है, इस वजह से आपको आवाज़ जो है वो थोड़ा डिफरेंट लगेगा, तो आप जो है वो एडजस्टमेंट कर सकते हैं। ठीक है दोस्त, फिर नेक्स्ट वीडियो से जो है ये सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो इस वीडियो में देखिए दोस्तों, हम सबसे पहले एल्युमिनियम के जितने भी अयस्क हैं उन सभी के नाम देखेंगे और सूत्र देखेंगे जो प्रमुख अयस्क हैं। ठीक है, एल्युमिनियम के सभी अयस्क नहीं जो आपके क्वेश्चन पेपर में पूछे जा सकते हैं और कई बार आपके एंट्रेंस एग्जाम में पूछे भी जा चुके हैं। ठीक है, सबसे पहले आता है हमारा बॉक्साइट। बॉक्साइट का सूत्र होता है A L two O three into two H two O. तो इसे आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, इन सभी फॉर्मूले को आप लिख सकते हैं और बार-बार प्रैक्टिस कर सकते हैं तो आपको ये याद हो जाएगा। तो बॉक्साइट का सूत्र जो होता है वो A L two O three into two H two O होता है। ठीक है, दूसरा जो है वो है हमारा क्रायोलाइट। तो क्रायोलाइट का फॉर्मूला जो होता है वो N A three A L F six. तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे कि क्रायोलाइट का formula N A three A L F six होता है। उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा एल्यूनाइट। एल्यूनाइट का फॉर्मूला होता है K two S O four into A L two S O four का whole thrice into sorry twenty four नहीं, into four A L O H का होल थ्राइस होता है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर twenty four H two O रहता तो वो हमारा फिटकरी का हो जाता है कि फिटकरी का फॉर्मूला क्या होता है K two S O four into A L two S O four का whole thrice into twenty four H two O. ये भी हमारा काफ़ी बार पूछा जा चुका है और इम्पोर्टेंट फार्मूला है, सो इसे भी हम ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा कोरंडम। कोरंडम का जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है ये, ये आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, चाहे वो आप टेंथ क्लास के स्टूडेंट्स हैं, चाहे ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट हैं, चाहे आप एंट्रेंस एग्जाम के स्टूडेंट्स हैं, तीनों के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूलाज हैं। तो कोरंडम का होता है आपका A L two O three. ठीक है, ए एल टू ओ थ्री आपका कोरंडम का होता है, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूलाज हैं ये। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा कॉपर का। तो कॉपर जो है वो कॉपर के भी बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूलाज होते हैं। तो कॉपर में सबसे पहला आता है कॉपर पायराइट, जो आपके एंट्रेंस एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, या फिर इसका नाम है कैल्कोपायराइट। ठीक है, इसको जो है वो आप, इसका फॉर्मूला होता है C U F E S two.
ठीक है, तो इसे भी आप ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट है हमारा कापर ग्लांस या कैल्कोसाइट। ठीक है, तो कापर ग्लांस या कैल्कोसाइट का जो फॉर्मूला होता है वो होता है हमारा सी you to S. Next है क्यूप्राइट। क्यूप्राइट का फॉर्मूला हमारा सी you to ओ होता है। ठीक है, कापर ग्लांस और क्यूप्राइट में जो है वो सेम तरीके का है, लेकिन कापर ग्लांस जो है वो सी you to S होता है और क्यूप्राइट जो होता है वो सी you to ओ होता है। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा मैलेकाइट। तो मैलेकाइट का फॉर्मूला जो होता है वो सी यू ओ एच का whole twice into C U C O three होता है। एंड इसी के तरीके से एक और है एज्यूराइट। तो एजुराइट का भी इसके जैसा ही है, लेकिन थोड़ा बहुत डिफरेंस है। डिफरेंस क्या है कि सी you C O three की जगह पे टू लग गया है और ये पहले हो गया है, तो two C U C O three into C U O H का होल ट्वाइस। तो ये एजुराइट का फॉर्मूला है। ठीक है, तो ये कापर और एल्यूमिनियम के कुछ महत्वपूर्ण जो है वो अयस्क थे, जिनके फॉर्मूला और अयस्क का नाम जो है वो आपको याद रहने चाहिए आपके एंट्रेंस एग्जाम के लिए। ठीक है, और भी अगर कोई इम्पोर्टेंट आप जानना चाहते हैं तो आप सिल्वर का याद कर लीजिएगा। ठीक है, इसके अलावा जो है वो आप लोहे का यानी कि आयरन का याद कर लीजिएगा। ठीक है, तो इन्हीं सबसे क्वेश्चन आपके एंट्रेंस एग्जाम में बनेंगे। सो, आज की अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियोस को लाइक कर दीजिए एंड वॉइस अगर आपको जो है वो कोई अच्छा नहीं लगा तो कोई बात नहीं दोस्तों, हमारा काम था आपको रेगुलर वीडियो देना। सो कुछ भी हो जाए हमने आपको रेगुलर वीडियोस दिया। तो इसी बात पे दोस्तों एक लाइक बनता है एंड अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।